हेलो गाइस, मैं आपका भाई दोस्त educator of economics Love Kaushik स्वागत करता हूं आपका CA wallah में। और दोस्तों आज बहुत गहन चर्चा का विषय आपके सामने लेकर आया हूं, क्योंकि पूरे भारत के अंदर एक बहुत ज्यादा नंबर ऑफ स्टूडेंट्स ऐसे हैं जो ये फील करते हैं कि मैं यार एक एवरेज स्टूडेंट हूं, क्या मैं सीए बन सकता हूं, क्या मैं CA foundation का एग्जाम क्रैक कर सकता हूं। काफी बच्चों का तो ये कहना है सर मेरे इलेवन ट्वेल्थ में कॉन्सेप्ट्स वीक थे और बड़ी मुश्किल से पास हुए हैं, और काफी सारे बच्चे 40, 50, 55, 60% से पास हुए हैं, क्या वो सीए बन सकते हैं? यार इसका आंसर ना बहुत सही और सटीक आपको देने वाला हूं। पॉइंट नंबर वन, जो बच्चा ये सोचता है कि ग्यारहवीं बारहवीं क्लास के अंदर उसके कम मार्क्स आए थे, मतलब एक्सपेक्टेशन से कम मार्क्स आए थे, तो वो सीए बन सकता है। इसका सीधा सीधा आंसर है, हमारे भारत के अंदर एक बहुत बड़ा रेशियो ऑफ सीए, मतलब इतने लोग सीए बन चुके हैं जिनके ट्वेल्थ क्लास में लेस देन 60% मार्क्स आए थे। अच्छा, फिर माइंड में आएगा अरे ऐसे कैसे आ गए? जो बच्चा इस टाइम 60% के आसपास मार्क्स लाया होगा ट्वेल्थ क्लास में, वो मेरी बात को रिलेट कर पा रहा होगा, चाहे 5-10% ऊपर हो, चाहे 5-10% उसके मार्क्स नीचे हो। उसको पता होना चाहिए कि वो एवरेज क्यों है। पहली बात तो दूसरे बंदे टॉपर क्यों है, पता है फर्क किस बात का है? फर्क है कि जो तुम्हें टॉपर लगता है उसको है ना बहुत जल्दी चीजें समझ में आ जाती हैं, वो बहुत जल्दी कॉन्सेप्ट को ग्रास्प कर लेता है, क्लैरिटी उसके दिमाग में बड़ी जल्दी सेट हो जाती है। और जो अपने आप को एवरेज मान रहा है, इसका मतलब ये कि उसको कॉन्सेप्ट समझने में टाइम लगता है, पढ़ाई में मन नहीं लगता। अब दो बातें सुनना राजे, यहां पर बात करूंगा, एक बहुत इंपॉर्टेंट एलिमेंट है एक स्टूडेंट की लाइफ का जिसे बोलते हैं प्रैक्टिस। किसी बंदे को अगर बहुत जल्दी जल्दी समझ में आ रहा है ना, तो वो रातों रात नहीं हो गया कि रात को उसने सोचा यार कल से मैं सुबह पढ़ना शुरू कर दूंगा, सुबह ही सब कुछ समझ में आ जाएगा। एक्चुअली हुआ कैसा, वो बचपन से ही ना पहली दूसरी तीसरी चौथी पांचवी छठी क्लास से, मतलब उनकी इंटेंशन थी कि हाँ यार मुझे पढ़ना है, पढ़ना is the main element. तो उनकी प्रैक्टिस वहां से शुरू हुई है, जिसका रिजल्ट उसको आठवीं नौवीं दसवीं ग्यारहवीं बारहवीं फिर CA foundation और अलग अलग स्टेज ऑफ स्टडी में उसको दिखता रहा, बिल्कुल दिखता रहा। आप ये मत सोचो कि एकदम से ऐसा हो गया, वो बहुत पहले से होता आया है। और जो अपने आप को समझ रहा हो कि मुझे लेट समझ में आता है, तो वो खुद अपनी जिंदगी सोच कर देख ले, बैकग्राउंड में चला जाए, उसको मतलब पढ़ाई में थोड़ा कम इंटरेस्ट होता होगा, ठीक है, दूसरी एक्टिविटीज में ज्यादा इंटरेस्ट होता होगा। लेकिन क्या इन लोगों का इलाज बचा है? जी हाँ, लो इलाज बचा है एवरेज स्टूडेंट्स का, वो बन जाएंगे सीए। कैसे बन जाएंगे राजे? प्रैक्टिस करनी होगी। फॉर एग्जांपल CA foundation में अब आप आए हो तो मेन एलिमेंट मैंने बताया आपको, आपकी इंटेंशन होनी चाहिए। इंटेंशन है तो आपका टारगेट है सीए बनना। इसका मतलब जो पहले नहीं किया वो अब करो। शायद कोई चैप्टर या कोई कॉन्सेप्ट किसी टॉपर को या अबव एवरेज बच्चे को वो 5 घंटे में समझ में आ रहा है, तुम्हें उसको समझने में 10 घंटे लग सकते हैं।
कभी-कभी ज्यादा टाइम भी लग सकता है, लेकिन आपको हार नहीं माननी है। हार तो मान जाएगा बच्चा, कौन? जिसकी इंटेंशन नहीं होगी। जिसकी इंटेंशन होगी वो हार नहीं मानेगा, मतलब वो पढ़ता रहेगा। अब यहां प्रैक्टिस का रिजल्ट देखो, जब बचपन से प्रैक्टिस करते आए थे तो थोड़ा लेट सीख पाते हैं। मैं किसी क्रिकेट की बात नहीं कर रहा, मैं किसी दूसरे स्पोर्ट्स की बात नहीं कर रहा, वहां पर थोड़ा लेट सीख पाते हैं। लेकिन इस एज में है ना, ये जवानी की एज है, ये टीन एज है, यहां पर जब तुम प्रैक्टिस करते हो ना तो जल्दी सीखते हो एज कंपेयर टू बचपन के दिन। तब लेट सीखते थे, अब जल्दी सीखते हो। CA foundation में किसी भी तरीके से मेहनत कर लो, ज्यादा पढ़ लो, हार्ड वर्क कर लो, जब तुम CA foundation क्लियर करोगे ना तो इंटर के लिए रेडी रहोगे। और एक बात बताऊं, आपको फील भी नहीं होगा, लेकिन यह आपके साथ हो चुका होगा। क्या तुम इतनी मेहनत करोगे कि तुम्हें कॉन्सेप्ट समझ में आने लगेंगे, तो एक ऐसी प्रैक्टिस हो जाती है कि जो कॉन्सेप्ट तुम्हें CA foundation में 10 घंटे में समझ में आ रहा था ना, वो सीए इंटरमीडिएट में उतने ही लेवल का कॉन्सेप्ट आपको उससे कम टाइम में, शायद 5 घंटे में, 4 घंटे में, 6 घंटे में भी हो सकता है, जल्दी टाइम में समझ में आने लगे, क्योंकि ये प्रैक्टिस हो गई। यार लोग कसरत करते हैं, एक्सरसाइज करते हैं, बॉडी वॉडी बनाते हैं, एक दिन में थोड़ी बनती है। लोग मेहनत करते हैं, प्रैक्टिस करते हैं और धीरे धीरे वो चीज होने लगती है। ऐसे ही आपको CA foundation में ज्यादा टाइम डिवोट करना होगा, रादर देन बच्चे क्या सोचते हैं CA foundation थोड़ा इजी है यार, इसमें थोड़ी सी मौज कर लेते हैं और फिर इंटरमीडिएट में हार्ड वर्क करेंगे। अरे नहीं, गलत सोच रहे हो। CA foundation में लंबे समय तक पढ़ने की आदत डालो, कॉन्सेप्ट को जल्दी ग्रास्प करने की आदत डालो, ताकि तुम्हारा सीए इंटरमीडिएट है ना, वो तुम सिंगल सिंगल ग्रुप ना टारगेट करो, बल्कि इतना पोटेंशियल अपने अंदर बना लो कि तुम दोनों ग्रुप सीए इंटरमीडिएट के एक बार में क्रैक करने की हिम्मत रखो। यानी अपना टाइम सेव कर लो भैया, जल्दी सीए बन जाओगे, जल्दी पैसा कमाओगे, मनी, पावर, रेपुटेशन जल्दी आएगी, समझे? तो ये बातें आप लोगों से कहना चाहता था। तो दोस्तों मतलब बड़ी इंपॉर्टेंट बात ये थी, क्योंकि बच्चों के मन में चर्चा रहती है। आज की क्लास में फिर इतना ही। अगर आपको कोई दिक्कत, डाउट, परेशानी हो, कमेंट सेक्शन खुला हुआ है, आपकी रिक्वायरमेंट थी इसलिए मैंने ये वीडियो बनाई। जय हिंद, जय भारत, नमस्कार, धन्यवाद।